अनलॉकिंग का प्लान है जो इनके दो कारोबार हैं बड़े, जहां पर सबसे पहला तो कंज्यूमर प्रोडक्ट कारोबार है जिससे करीब बहत्तर परसेंट इनकी आय आती है। साथ ही जो ईपीसी इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट और यहाँ पर जो इनका कारोबार है इल्यूमिनेशन और पावर का, उसमें करीबन करीबन 28 परसेंट रेवेन्यू आता हुआ नजर आता है। तो डेफिनेटली दोनों ही एंटिटीज या दोनों ही कारोबार को ये अलग करने पर विचार कर सकते हैं इस रिव्यू मीटिंग में। इनफैक्ट ये बोर्ड से मंजूरी मिलती हुई दिखी है कॉर्पोरेट restructuring को लेकर और डेफिनेटली Bajaj Electricals के लिए ये काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है। दरअसल यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर जो कंज्यूमर इनका जो प्रोडक्ट्स बिजनेस है वहाँ पर काफ़ी अच्छी कैपिटल एलोकेशन, साथ ही कैपिटल स्ट्रक्चर जो है बनते हुए नजर आ सकते हैं। और दूसरी तरफ अगर आप पावर कारोबार को भी देखेंगे तो उस पर कंपनी की जो ईएसजी प्रैक्टिसेस पर सबसे बड़ा फोकस बनता हुआ जा रहा है, जो कि एक ग्लोबल ट्रेंड आगे चलकर बनता हुआ दिख सकता है। तो उसमें एक डिफाइंड सेट ऑफ इन्वेस्टर्स जो हैं हो सकता है आते हुए नजर आए इनकी restructuring के बाद, और कहीं ना कहीं दोनों कारोबार जब सेपरेट हो जाएंगे तो डेफिनेटली कंपनी की जो वैल्यूएशन है उसमें काफ़ी बड़ा इजाफा हमें देखने को मिल सकता है। इनफैक्ट अगर आप देखें तो यहाँ पर एफ वाई ट्वेंटी वन में जो इनकी कुल आय थी उसमें ईपीसी कारोबार की वजह से इनका जो टोटल रेवेन्यू है वो डिक्लाइन होता हुआ नजर आया था, जबकि कंज्यूमर प्रोडक्ट कारोबार में करीबन सात साढ़े सात परसेंट की ग्रोथ हमें आती हुई नजर आई थी। तो डेफिनेटली ईपीसी कारोबार अगर कंज्यूमर कारोबार से अलग हो जाता है तो दोनों में ही सेपरेट सेट ऑफ निवेश और निवेश और सेपरेट सेट ऑफ स्ट्रैटेजीज जो है वो कंपनी लगाती हुई दिख सकती है और फर्दर अलग-अलग वर्टिकल्स के हिसाब से आगे की ग्रोथ ट्रेजेक्टरी जो है सेट करती हुई दिख सकती है। तो डेफिनेटली इसी वजह से Bajaj Electricals आज फोकस में और ऑलमोस्ट नौ परसेंट की तेजी अभी दिखा रहा है।